नमस्कार आईए देखते हैं आपका इस हफ्ते का राशी फल मेश राशी इस हफ्ता है प्रॉपर्टी लेने के लिए समय अनुकूल है आप काफी रोमैंटिक मूड में रहेंगे कोई भी फैसला लेते हुए जलबाजी ना करें आपका शुब दिन है शुक्रवार शुब अंक है नो शुब रंग है ग्रे और शुबरत्न रहेगा मानिक्य प्रुशब राशी इस सब्ता है आपका रुका हुआ पैसा या खोई हुई बस्तु आपको वापस मिल सकती है बाहर का खाना खाने की वज़े से आपका पैट खराब हो सकता है ध्यान रहें छात्राओं को इस सब्ता आसानी से सफलता प्राप्त होगी शुब दिन है रविवार शुब अंक है दो शुब रंग है सफेद और शुब रत्न रहेगा मोंगा मिथुन राशी के सब्ता बिजनस टूर के सम्मंदित या किसी प्रापर्टी लेने के लिए आपको भार जाना पड़ सकता है कोई पुरानी बीमारी आपको परिशान कर सकती है किसी पुराने दोस्त से आपकी मुलाकाद हो सकती है शुब दिन है गुरुवार शुबंक है तीन शुबरंग है लाल और शुबरत्न रहेगा पन्ना करकराशी या सब्ता निवेश करने के लिए बिलकुल अच्छा नहीं है बिजनस में काफी नुकसान हो सकता है किसी रिश्तिदार के वज़े से घर में कलेश निर्मान हो सकता है शुब दिन है गुदवार शुबंक है छे शुबरंग है नारंगी और शुबरत्न रहेगा मोती सीहराशी इस सब्ताहा आपके कारोबार में तनाव बढ़ सकता है इससे आपके रिश्ते बिगड़ भी सकते हैं ध्यान रहें किसी पुराने दोश से आपकी मुलाकात हो सकती है शुब दिन है गुदवार शुबरंग है ए शुबरंग है भूरा और शुबरत्न रहेगा मानिक्य कन्या राशी इस सब्ताहा कोई प्रॉपर्टी बेचने का खयाल दिमाग में ना लाएं रिष्टो के लिहास से ये अप्ता थोड़ा कठिन रहेगा अपनी वानी पर सैयम रखे और किसी भी तरह की गलत फैमी में ना रहें शुब दिन है सोगवार शुबंग है आड शुबरंग है नेला शुबरत्न है पन्ना तुला राशी इस सब्ता किसी प्रकार का निवेश ना करें बाहर का खाना खाने से बचें आपकी सेहत बिगड सकती है घर में किसी नए महमान आने की संबावना है शुब दिन है गुरुबार शुबंग है एग शुबरंग है नारंगी और शुबरत्न है पन्ना रुशिक राशी इस सब्ता है आपके कारियस्तल में या व्यापार में की गई कड़ी महनत का फल मिल सकता है किसी करीबी रिष्टेदार की हालत बिगड सकती है आपके भाई या बहन से बाद विबाद होने की संबावना है शुबदिन है सोमवार, शुबंक है चा, शुबरंग है काला और शुबरत्न रहेगा मानिक्य धनुराशी इस सब्ता है आपके कारियस्तल में या व्यापार में भाग्या आपका साथ देगा तिरदर्द या बुकार होने से आपका स्वास तक खराब हो सकता है वो सैयम बनाए रखने की सलाह दी जाती है शुबदिन है शुक्रवार, शुबंक है तीन, शुबरंग है पीला, शुबरत्न रहेगा मूगा मकर राशी या सब्ता आपके लिए काफी तनावपूर्ण रहेगा वहन चलाते समय सावधानी बरतें पारिवारिक जीवन में कई नई चुनोतिय का सामना करना पड़ सकता है शुबदिन है बुद्वार, शुबंक है नौ, शुबरंग है नीला, और शुबरत्न रहेगा नीला कुम्बराशी इस सब्ता व्यापार में आपको काफी नुक्सान हो सकता है परिवार की किसी सदेस्य का स्वास्त बिगड सकता है आपको सलाह दी जाती है कि आप कोई भी अपनी राय देते समय उत्तेजित ना हो आपका शुबदिन है सुमवार, शुबंक है छे, शुबरंग है बुरा और शुबरत्न रहे का नीला मीन राशी इस सबता है आप जहां भी निवेश करेंगे वो आगे जाके आपको बहुती फाइदा देगा बाहर का खाना खाने से बचे इससे आपका स्वास्त बिगड सकता है घर के सभी सदस्योका आपको पूरा सयोग मिलेगा शुब दिन है बुद्वार, शुब अंक है नो, शुबरंग है नीला और शुबरत्न रहे का मुंगा ये था इस हफते का राशी फल, अगले हफते फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार